दोस्तों, हम सभी इस धरती पर आए हैं और एक न एक दिन हम सभी को जाना है। यमराज जी जो हमें लेने आते हैं, वो इस बात के चार संकेत देते हैं। हर मनुष्य को वो बताते हैं कि उनकी मृत्यु उनके करीब। दोस्तों, सृष्टि के नियम से ना सिर्फ इंसान बल्कि भगवान भी बने। श्री कृष्ण भगवान को ले लीजिए, श्री राम जी को ले लीजिए, जिसने भी इस धरती पर जब जब जन्म दिया है सबको जाना ही पड़ा है। भगवान को भी इस नियम का पालन करना पड़ता है। इसलिए जब भी भगवान ने मनुष्य रूप में जन्म लिया तब उन्होंने अपना शरीर त्यागा है। फिर मनुष्य की क्या बात है तो फोन, लेकिन मनुष्य के अनुरोध पर यमराज जी ने मृत्यु से पहले चार संदेश देने का वचन किया था, जिसका पालन आज भी यमराज जी करते हैं। इसके साथ ही तू बिल्कुल करीब आने पर कुछ एहसास दिलाते हैं कि अब वक्त पूरा हुआ, अब शरीर त्यागने का समय आ गया है। चलो दोस्तों, आपको पता ही होगा कि मौत के देवता हैं यात्रा। हिंदू धर्म में यमराज जी को बिट का देवता माना जाता है। इनका कार्य शायद हमें बुरा लगे और इन्हीं के कारण इस धरती पर संतुलन बना रहता है। यह दंडाधर व्यक्ति है जो मनुष्य को मृत्यु के बाद उसके कर्मों की सजा देते हैं। दोस्तों, यम के पिता सूर्य माने जाते हैं। इनकी माता का नाम संज्ञा है और बहन यमुना मैया, जिनको हम कहते हैं वह यमुना मैया इनकी बहन है और शनि देवता इनके भाई। इनका वाहन पैसा है और संदेशवाहक के रूप में उल्लू और कौवा है। इनके हाथ में गदा होती है। इनके मुकुट पर पैसे के सिंग लगे हुए हैं और कर्मों के अनुसार यह अपने सहायक चित्रगुप्त के साथ मिलकर मरने वाले प्राणी को उसके अच्छे बुरे कर्मों के अनुसार आगे का स्वर्ग या नरक लोक प्रदान करते हैं। यदि हमने बुरे कर्म किए तो नर्क की आग में तपना होगा और यदि हम अच्छे कर्म करेंगे तो स्वर्ग का सुख पाएंगे। दोस्तों, यह गरुड़ पुराण में बहुत ही विस्तृत से बताया गया है और एक प्रचलित कथा के अनुसार युवराज जी ने अपने एक भगत को वचन दिया था कि वो हर किसी की मौत से पहले चार संकेतों के जरिए इसकी सूचना भेज देंगे ताकि लोगों को पता चल जाए कि उनकी मृत्यु कब होने वाली है, कैसे होने वाली है और अपने सारे अधूरे का वो पूरे कर सकें। जब हम इसकी बात करते हैं तो यह बात हम अकाल मृत्यु की नहीं करते क्योंकि वो कोई नहीं जानता। हम बात करते हैं नॉर्मल मृत्यु की, जब उम्र बढ़ जाने के बाद बुढ़ापे की वजह से इंसान उसके प्राण त्याग का है और उसके पहले हर इंसान को कुछ संकेत मिलते हैं। जैसे आपने कई बार बड़े बड़ों को देखा होगा, वो कहते हैं बुला लो इन लोगों को, बुला लो हमारी बेटी को, बुला लो ताकि हम उनसे मिल ले। आखिरी बार हमारे बेटे को बुला दो, पोते पोती को बुला दो ताकि हम उनसे एक बार मिल सके। जाने की पहले उन्हें संकेत मालूम पड़ जाते हैं।
दुखों हमारे बुजुर्ग बहुत ही एक्सपीरियंस थे, बहुत ही नॉलेजेबल थे और उन्हें यह जो भागवत गीता के पाठ होते हैं, रामायण पाठ होते हैं जगह जगह उसके द्वारा शास्त्रों की बहुत सारी नॉलेज होती थी। शायद हम जो स्कूल में एजुकेशन करके पढ़ते हैं टेन सालों में उससे ज़्यादा ही ज्ञान वह जब टेन साल, फिफ्टीन साल के रहे होंगे तो यह जो भागवत कथा आदि होती थी तो उससे हमसे ज़्यादा ज्ञान उन्हें उस समय रहा होगा। दोस्तों, सबसे पहले उन फोर संदेशों की हम बात करते हैं जो यमराज जी सामान्य मृत्यु से पहले हर किसी को भेजते हैं। हम बात कर रहे हैं सामान्य मृत्यु की। आपने देखा होगा कि जैसे जैसे एज बढ़ने लगती है तो सबसे पहले क्या स्टार्ट होता है, हम कैसे जानते हैं कि इस बढ़ रही है तो व्यक्ति के बाल सफ़ेद होने लगते हैं। आजकल असमय सफ़ेद होते हैं, इसका मतलब यह नहीं है कि आपको कुछ होने वाला है। हम एजेंट लोगों की बात करें, एज के साथ की बात करें, आजकल लिवर प्रॉब्लम्स की वजह से भी बाल बहुत जल्दी सफ़ेद होते हैं। दोस्तों, आप हटे कटे ह्यूमन बीइंग है और एज के साथ आपके बाल सफ़ेद होने लगते हैं तो इससे पहला संदेश माना जाता है कि अब उम्र बढ़ रही है, मोह माया की दुनिया से बाहर निकलना शुरू करो। जैसे जैसे मनुष्य की उम्र बढ़ती जाती है, मनुष्य के शरीर में बहुत सारे बदलाव आते हैं, स्वभाव में बदलाव आते हैं, खानपान में बदलाव आते हैं और थोड़ी थोड़ी उम्र बढ़ते बढ़ते मनुष्य के दांत कमजोर होने लगते हैं। पहले जो मनुष्य काट काट के जमा जमा कर खाता था, अखरोट को दांतों से तोड़ देता था, वो आदमी अब एक बादाम खाने में भी शक पकाने लगता है। दोस्तों, धीरे धीरे समय के साथ दांत गिरने लगते हैं। दांतों का गिरना एज के साथ यह बताता है कि व्यक्ति का शरीर मुरझा रहा है। व्यक्ति का शरीर यह कहने लगा है कि मुझे अब मुक्ति धीरे धीरे मिल जाएगी, अब तुम मेरा मोह मत करो। उसके आसपास वालों को समझ जाना चाहिए कि अब उनके ज्यादा दिन नहीं है। तीसरा संदेश हमरा हमें तब देना शुरू करते हैं जब मनुष्य की ज्ञानेंद्रियां जैसे सुनना, देखना, यह सब चीजें कमजोर पड़ जाती है। चश्मे आजकल छोटे छोटे लोगों के भी लगते हैं, हम उनकी बात नहीं कर रहे, जो एजेंट लोग हैं उनकी बात करते हैं। दोस्तों, उनकी धीरे धीरे जब ज्ञान इंद्रियां कमजोर पड़ जाती है, व्यक्ति को सुनने और देखने की क्षमता कम हो जाती है। इस समय यमराज जी कहते हैं, अब दुनिया की बातें सुनना छोड़ो और पंचायती छोड़ो, दूसरों के मामलों में दखलंदाजी मत करो, आत्मचिंतन करो, समय आ गया है गृहस्थी का, फालतू के मोह माया का त्याग करो और मनन करो, ध्यान करो, उस ईश्वर से कनेक्ट करो ताकि मुक्ति में परेशानी ना है। यह होता है तीसरा संदेश। चौथा संदेश यह देखते हैं यमराज जी की जब मनुष्य की कमर धीरे धीरे उम्र के साथ जुड़ जाती है, शरीर अपना बोझ उठाने में असमर्थ होने लगता है, सहारे की जरूरत पड़ जाती है, तब यह बात यमराज जी हमें इस उम्र में समझाते हैं कि बाहरी सहारा लेने के बजाय अब ईश्वर का सहारा ले लो, वही तुम्हें कर्मों के फल से उत्तम लोक में स्थान दिला सकते हैं। दोस्तों, जो मनुष्य यमराज के इन चार संदेशों को नहीं समझता है, वो व्यक्ति नरक में जाकर यमराज से दंड पाता है। इसके पश्चात भी पुराणों के अनुसार जब कोई मनुष्य मरता है या आत्मा शरीर को त्याग कर यात्रा प्रारंभ करती है तो इस दौरान उसे तीन प्रकार के मध्य मिलते हैं। उस आत्मा को किस मार्ग पर चलना पड़ जाए यह सब उसके कर्मों पर निर्भर करता है। थ्री मार्ग कौन कौन से होते हैं? पर्ची मार्ग, धूम मार्ग और उत्पत्ति विनाश मार्ग। दोस्तों, सभी मार्ग से गई आत्माओं को अंदर गांव भिन्न भिन्न आलोक में रहने के बाद पूनम मृत्युलोक में आना पड़ता है और अधिकतर आत्माओं को यही जन्म लेना और यही मरकर पूर्व जन्म लेना होता है। जो अच्छी मार्ग ब्रह्म और देवलोक की यात्रा के लिए होते हैं, वही धूम मित्रलोक की यात्रा पर लेकर जाते हैं। उत्पत्ति विराट मार्ग की यात्रा के लिए होता है। यजुर्वेद में ऐसा कहा गया है कि जिन्होंने तब ध्यान किया है उन्हें पुण्य की प्राप्ति होती है। हम जितने भी पूजा पाठ की रोज बातें करते हैं उसको हम सच्चे दिल से अगर श्रवण भी करते हैं तो हमें पुण्य की प्राप्ति होती है। और शरीर छोड़ने के बाद ब्रह्मलोक में जाते हैं, ब्रह्मलीन हो जाते हैं। जो सत्कर्म करते हैं वो भक्तजन स्वर्ग जाते हैं और स्वर्ग में अर्थावेदन जाते हैं। तो दोस्तों, देवता हम कैसे बनते हैं? हम अपने कर्मों से बनते हैं। अगर हम इस पृथ्वी पर रहते रहते अच्छे कर्म करेंगे तो हमें देवियों ने अपने आप प्राप्त होते हैं। लेकिन अगर हम राक्षसी कर्म करेंगे, गलत काम करेंगे, लोगों को मिसगाइड करेंगे, लोगों के साथ गलत बर्ताव करेंगे तो कुछ को प्रेत योनि में अनंत काल तक लटकते रहना पड़ता है और कुछ होना धरती पर जन्म ले लेते हैं। दोस्तों, जन्म लेने में यह जरूरी नहीं है कि मनुष्य के रूप में ही उनका जन्म होगा, मनुष्य योनि में ही जन्म है। अलग अलग बहुत दिन तक भटकती है आत्माएं। तू तो कभी आपने गरुड़ पुराण सुना होगा तो आपने सुना होगा किस प्रकार से यात्रा नहीं झेलनी पड़ती है, कौन कौन से द्वारों से भटकना पड़ता है। उन चारों में से उम्र हो जाए और ऐसा लगे जिससे कोई भी आपके घर में बड़े बुजुर्ग हैं, उन्हें अगर ऐसा लगता है कि इस तरह के साइंस उन्हें दिखाई दे रहे हैं तो समझ जाइए कि उनकी मृत्यु निकट है। यमराज के साइन आ चुके हैं और उनकी मृत्यु बहुत पास है, इसलिए अपने बड़े बुजुर्गों की सेवा करें। ऐसे लोग जो धरती से पृथ्वी से विदा होने वाले हैं उन्हें अपना ढेर सारा प्यार में अपने माता पिता की सेवा करके उनका आदर सम्मान करें। दोस्तों, जब जीवित प्राणी का संसार में काम पूरा हो जाता है तो उसके शरीर से यमराज अपने काल पास से प्राण खींच लेते हैं ताकि प्राणी फिर नया शरीर और नया जीवन शुरू कर सकें। यमपुरी यमराज जी की नगरी है जिसके दो महाभयंकर चार आंखों वाले डॉग पहरेदार है और यात्रा अपने सिंहासन पर बैठकर के विचार भवन में मरने वालों की आत्माओं को एक एक करके बुलाते हैं, जहां चित्रकूट सब प्राणियों का वही खाता खोलकर लेखा जोखा युवराज को बताते हैं। दोस्तों, अपनी कर्म अच्छे रखें तो वो यमराज जब आपको न्याय सुनाएंगे तो कर्मों को ध्यान में रखकर जब यमराज अपना फैसला सुनाएंगे तो आपका भी न्याय होगा, आपको भी स्वर्ग की प्राप्ति होगी। दोस्तों, यमराज की कई पत्नियां मानी जाती है, उसमें सुशीला, विजय और हेमलाल अधिक जानी जाती है। उनके पुत्रों में धर्मराज युधिष्ठिर को सभी जानते हैं। न्याय के पक्ष में फैसला देने के कारण ही यमराज और युधिष्ठिर धर्मराज के नाम से जाने जाते हैं। दोस्तों, यह बहुत ही इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, हम सभी को हमारे शास्त्रों में लिखी इस बात का नॉलेज ज़रूर होना चाहिए। ध्यान रखें, यह बुजुर्गों की बातें हैं और यह कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि the fourth of September हमें दिखाई दे रहे हैं तो इसके बाद हमें जान लेना चाहिए कि हम धीरे धीरे एक एक पल की ओर जा रहे हैं और समय है कि आप अपनी लाइफ में मैच्योरिटी में शुद्धता लगे, पवित्रता उस भगवान से कनेक्ट करें ताकि हम बुरे कर्म करना छोड़ दें, ताकि जब हम उस यमराज के सामने खड़े हो तो फिर हमें कीड़े मकोड़ों का जन्म लेना पड़ेगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, नोटिफिकेशन ऑल बटन को दबाना ना भूलिए।